दोस्तों, डिटॉक्स का मतलब होता है हमारी बॉडी में से टॉक्सिन्स को बाहर निकालना, जो कि बहुत ज़रूरी है हमारी अच्छी हेल्थ और वेलबींग के लिए। और हमारी बॉडी के पास कुछ ऑर्गन्स हैं, जैसे कि लंग्स, किडनी, लीवर और इंटेस्टाइन, जिससे ये टॉक्सिन्स हमारी बॉडी से बाहर जाती हैं। लेकिन आजकल के एनवायरनमेंट में जहाँ हम रहते हैं, वहाँ टॉक्सिन्स का ओवरलोड हो चुका है। हमारे खाने के थ्रू, एयर के थ्रू, वाटर के थ्रू और यहाँ तक कि हमारे गैजेट्स के थ्रू। तो ये ज़रूरी होता है कि इन सभी ऑर्गन्स की फंक्शनिंग के लिए हम कुछ ऐसी स्पेशल चीज़ ज़रूर करें जिससे जो ये डिटॉक्स का प्रोसेस है इसको सपोर्ट मिल पाए और जल्दी से ये सारे टॉक्सिन्स हमारी बॉडी से बाहर निकल पाए और हम अच्छी हेल्थ की तरफ बढ़ पाएँ। और इसका फ़ायदा क्या होगा? इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं दोस्तों, जैसे कि आपका ब्लड प्यूरिफाई होगा, आपकी स्किन अच्छी होगी, आपके बालों की हेल्थ अच्छी होगी और आपको नींद अच्छी आएगी, शरीर में इन्फ्लेमेशन कम होगा और वजन कम होगा, जिससे आपकी पूरी ओवरऑल हेल्थ काफ़ी बेटर होगी। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कैसे हफ्ते में एक दिन आपको क्या हैबिट्स फॉलो करना चाहिए जिससे आप अच्छे से अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर पाएं। और कोशिश करें ये टेक्निक आप उस दिन फॉलो करें जिस दिन आपकी छुट्टी हो और आपको घर से बाहर ना जाना हो। तो दोस्तों, इन तरीकों के बारे में जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नंबर वन, त्रिफला। दोस्तों, त्रिफला एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है जिसमें तीन आयुर्वेदिक प्लांट्स होते हैं। पहला इसमें आंवला है, जिसको गूसबेरी भी कहा जाता है, जो विटामिन सी, मिनरल और अमीनो एसिड से भरपूर होते हैं और साथ ही इसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज भी होती हैं। दूसरा इसमें होता है रिबिताकी, जो कि एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज से भरपूर है। और तीसरा इसमें होता है हरिताकी, जिसे आयुर्वेदा में किंग ऑफ मेडिसिन भी कहा जाता है, जो जो डाइजेस्टिव इश्यूज जैसे कि कॉन्स्टिपेशन और ब्लॉटिंग को ठीक करने के लिए जाना जाता है। इन तीनों के कॉम्बिनेशन से बनती है एक पावरफुल चीज जिसे हम बोलते हैं त्रिफला, जो आपके इंटेस्टाइन को डिटॉक्स और साफ करने में मदद करता है। रिसर्च में ये बात भी साबित हुई है कि जिन लोगों को डाइजेस्टिव इश्यूज रहते हैं, त्रिफला उनके लिए काफ़ी इफेक्टिव रेमेडी है। और आपको बता दें कि इंटेस्टाइन को साफ रखना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ओवरऑल हेल्थ आपके इंटेस्टाइन की हेल्थ के ऊपर ही डिपेंड करती है। आपने महसूस किया होगा कि जब आपको भरा भरा या गैस जैसा महसूस होता है या कॉन्स्टिपेशन होता है, तब आपका मूड पूरे दिन खराब रहता है और आपको अच्छा फील नहीं होता। इसका कारण यह है कि हमारी जो इंटेस्टाइन है वो हमारी बॉडी के 90% सेरोटोनिन यानी कि हैप्पी हार्मोन बनाता है, और अगर हमारी इंटेस्टाइन साफ नहीं होगी तो सेरोटोनिन जैसे हार्मोन के प्रोडक्शन में ये बाधा बनेगा और ये आपके मूड और आपकी हेल्थ को इफेक्ट करेगा निगेटिवली। इसलिए हफ्ते में एक दिन एक टेबल स्पून त्रिफला चूर्ण एक गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर अर्ली मॉर्निंग खाली पेट पीना है। इसका टेस्ट शायद आपको पसंद ना आए, लेकिन आपको ये हफ्ते में सिर्फ एक बार ही करना है और ये ज़रूरी भी है। इससे आपको बार बार बाथरूम भी जाना पड़ सकता है, यानी कि आपका पेट अच्छे से साफ होगा, लेकिन इसी से आपकी इंटेस्टाइन ठीक तरह से साफ होगी। Number two, oil pulling.
अब बात करेंगे दूसरी तकनीक के बारे में, जो कि काफ़ी पुरानी टेक्निक है। यह आपके ब्लड और आपके माउथ को डिटॉक्स करने में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि इंटेस्टाइन के बाद सबसे ज़्यादा टॉक्सिन्स जहां पाए जाते हैं वो है आपका माउथ। अब चाहे जितने भी अच्छे से आप ब्रश कर लें, माउथ वॉश कर लें या टंग क्लीन कर लें, लेकिन तब भी कुछ ना कुछ पार्टिकल्स आपके माउथ या टीथ में फंस जाते हैं, जो कि बैक्टीरिया की ग्रोथ का कारण बनते हैं, जिसकी वजह से कैविटीज, बैड ब्रेथ और बैड ओरल हेल्थ जैसी चीजें होती हैं। लेकिन ये जो टेक्निक हम आपको बता रहे हैं इसे बोलते हैं ऑयल पुलिंग। इससे आप अपने माउथ के अंदर के सभी टॉक्सिन्स और बैक्टीरियल ग्रोथ को रोक सकते हैं। ऑयल पुलिंग एक ऐसी तकनीक है जो आपके माउथ के साथ साथ आपके ब्लड से भी टॉक्सिन्स को रिमूव करने में इफेक्टिव होता है। ऑयल पुलिंग करने के लिए आप किसी भी ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल या फिर मस्टर्ड ऑयल। लेकिन हम आपको कोकोनट ऑयल का ही इस्तेमाल करने की सलाह देंगे, क्योंकि बाकी दो ऑयल का टेस्ट काफी स्ट्रांग होता है, लेकिन कोकोनट ऑयल का टेस्ट न्यूट्रल होता है। इसके लिए सुबह ब्रश करने से पहले एक टेबल एक टेबल स्पून कोकोनट ऑयल को लेना है, लेकिन इसे निगलना नहीं है। इससे आपको अगले 10 मिनट तक अच्छे से अपने मुंह में इसे घुमाते रहना है और 10 मिनट के बाद आपको इसे बाहर थूक देना है। इसके बाद आपको पानी से अच्छे से कुल्ला करना है और फिर ब्रश करना है। और ब्रश करने के 30 मिनट तक आपको कुछ भी खाना या पीना नहीं है। अब जो ऑयल में फैटी एसिड्स मौजूद होते हैं वो आपके मुंह में, दांत में जितने भी बैक्टीरिया होते हैं उसे सोख लेते हैं और इसके साथ ही आपके सलाइवरी ग्लैंड्स को भी ये एक्टिवेट करके ब्लड में छिपे केमिकल टॉक्सिन और बैक्टीरियल टॉक्सिन और एनवायरमेंटल टॉक्सिन्स को रिमूव कर देते हैं। इसे भी आप अच्छे से डिटॉक्स करने के लिए हफ्ते में एक दिन कर सकते हैं। अब दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल Health and Joy को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप इस तरह के कोई भी वीडियो कभी भी मिस ना करें। और साथ ही वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और अपनी तीसरी तकनीक के बारे में देखते हैं। नंबर थ्री, फास्टिंग। दोस्तों, अब हम लास्ट तरीके के बारे में बात करने वाले हैं जो आपकी बॉडी को पूरी तरह से डिटॉक्स करने में मदद करता है, जिसे हम फास्टिंग कहते हैं। दोस्तों, फास्टिंग डिटॉक्स करने का सबसे बेहतरीन और कमाल का तरीका है, क्योंकि इससे आपको काफी सारे हेल्थ बेनिफिट हो सकते हैं। यह आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी रेस्ट देता है, जो आपके शरीर के सभी ज़रूरी ऑर्गन्स जैसे कि स्टमक, लीवर, इंटेस्टाइन की रिकवरी और उसे रिपेयर करने में कंट्रीब्यूट करता है। ये ऑर्गन और भी ज़्यादा एफिशिएंट हो सकते हैं और अच्छे से बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं। आज हम इस वीडियो में एक ऐसा आसान तरीका बताएंगे फास्टिंग का, जो कि है इंटरमिटेंट फास्टिंग। इंटरमिटेंट फास्टिंग करने के लिए आप हफ्ते में एक दिन 16 घंटे का फास्ट करेंगे, यानी कि पानी, नींबू पानी या कोकोनट वाटर के अलावा कुछ भी नहीं लेंगे। इन 16 घंटों में और बचे हुए 8 घंटों में आप 3 मील्स लेंगे, जिसमें ज़्यादातर आपको फ्रूट्स और बॉइल्ड वेजिटेबल्स खानी है और आप कम क्वांटिटी में फूड खाएंगे। मान लीजिए आप संडे को फास्टिंग करना चाहते हैं तो आप सैटरडे को शाम को 8 बजे अपने डिनर को कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद आप संडे को दोपहर 12 बजे तक पानी, नींबू पानी या फिर कोकोनट वाटर के अलावा और कुछ भी नहीं खाएंगे, ना ही पिएंगे। इस समय पर आप कोई भी हैवी एक्सरसाइज, रनिंग या कुछ भी करने से परहेज करें। हल्का फुल्का आप चाहें तो इस दौरान चल सकते हैं। इसके बाद दोपहर को आप 12 बजे अपना पहला मील खाएँगे, जिसमें आप ढेर सारी बॉइल्ड सब्जियाँ और फ्रूट खाएँगे, कुछ ऑलिव ऑयल के साथ। उसके बाद तीन बजे आपको अपना दूसरा मील खाना है। इसमें आपको दोबारा से फ्रूट्स और बॉइल्ड वेजिटेबल्स लेने हैं, लेकिन साथ में थोड़ा सा कार्बोहाइड्रेट जैसे कि आलू, राइस, दाल रोटी और साथ में कुछ नट्स या सीड्स। इसके बाद आप आठ बजे अपनी लास्ट मील को कंज्यूम करेंगे, जिसमें आप पोटैटो, राइस, चपाती, दाल, चना, पनीर, इनमें से कुछ भी ले सकते हैं और साथ में एक कटोरी बॉइल्ड वेजिटेबल्स भी आपको खानी है। अपनी मील्स के बीच में आप पानी पीते रहें और नेक्स्ट डे आप अपने नॉर्मल रूटीन को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, इन तरीकों को अपनाकर आप सिर्फ एक ही दिन में अपनी बॉडी को आसानी से डिटॉक्सिफाई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो बस इतना ही। जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी तरीकों को ज़रूर फॉलो करेंगे और साथ ही हमें अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा और आप हफ्ते में दो बार एंटरटेन होना चाहते हैं तो हमारे चैनल Health and Joy को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।